अयोध्या के इतिहास में आज कई नए अध्याय जुड़ने जा रहे हैं। मर्यादा पुरुषोत्तम की धरती पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चौथी बार पहुंच चुके हैं, जहां वह मिथिला से रामनगरी को रेल मार्ग से जोड़ने की संतों की बहुप्रतीक्षित इच्छा को पूरा करेंगे। साथ ही हवाई उड़ान का सपना भी धरातल पर उतारेंगे। इतना ही नहीं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अयोध्या धाम रेलवे स्टेशन के नए भवन का लोकार्पण भी करेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का मुख्य कार्यक्रम यूं तो एयरपोर्ट और अयोध्या धाम जंक्शन पर होगा, जहां वे रोड शो भी करेंगे। बताया जा रहा है कि पीएम मोदी का ये रोड शो 4 किलोमीटर का होगा। इस मार्ग पर पुलिस व पैरामिलिट्री फोर्स की तैनाती कर दी गई है और अयोध्या के चप्पे चप्पे पर सुरक्षा बल तैनात है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज अयोध्या धाम से देशवासियों को जो सौगात देने वाले हैं, उनमें सोहावल नवाबगंज होते हुए विक्रमजोत बाईपास, अयोध्या रेलवे धाम स्टेशन फेज 2, 30 एकड़ क्षेत्रफल मेगा फाउंटेन एवं मल्टीमीडिया शो, 32 एकड़ में वशिष्ठ कुंड आवासीय योजना, 84 कोसी, 14 कोसी व पंचकोसी परिक्रमा मार्ग को चौड़ा किया जाना, सुधार एवं विकास, अयोध्या सोलर सिटी, अयोध्या नगर निगम व अयोध्या विकास प्राधिकरण कार्यालय अकबरपुर से रेलवे लाइन का दोहरीकरण, सीता झील में वैज्ञानिक तरीके से लिगेसी वेस्ट का निस्तारण, धर्मपथ के किनारे 25 स्थानों पर सूर्य स्तंभ, animal birth control, Raebareli road पर कल्याण मंडप, सादतगंज चौराहे पर प्रवेश द्वार, धर्मपथ पर प्रवेश द्वार, गुप्तार घाट के तीसरे चरण के प्रस्तावित कार्य मुक्ति, बैकुंठ धाम का संवर्धन व विकास, राम की पौड़ी पर दीपोत्सव व अन्य मेले व महोत्सव के लिए दर्शक दीर्घा का निर्माण, डॉक्टर अंबेडकर अंतर्राष्ट्रीय खेल परिसर, रेलवे क्रॉसिंग और ओवरब्रिज का निर्माण कार्य आदि है। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जैसे ही अयोध्या पहुंचे हैं, वैसे ही अयोध्या धाम जय श्री राम के नारों से गूंज उठा है। बता दें कि आगामी 22 जनवरी को राम मंदिर का प्राण प्रतिष्ठा समारोह आयोजित होने वाला है, जिसके मद्देनजर प्रधानमंत्री का ये दौरा काफी महत्वपूर्ण माना जा रहा है। तो ये थी इस वक्त की ब्रेकिंग अपडेट। ऐसे ही खबरों में बने रहे। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को अभी सब्सक्राइब जरूर कर लें।